अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको खुश रखे, ढेर सारी खुशियाँ दे, आमीन सुम्मा आमीन। मेरे पास बाल कर्ल करने के लिए रेमिंगटन का इलेक्ट्रिक रॉड थी, जिसे हम बालों को रोल करते हैं और कल करते हैं, कर्ल करते हैं, कली बनाते हैं, जिसकी वजह से बाल अच्छे लगते हैं। तो जिनके कल होते हैं, कली बाल होते हैं, वो चाहते हैं हमारे स्ट्रेट हो जाएं। जो स्ट्रेट होते हैं वो कहते हैं हमारे कर्ल हो जाएं। वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। आज बहुत सारी स्टे इलेक्ट्रिक रॉड के बारे में इंफॉर्मेशन दूंगी आपको। आप अपने बालों को परमानेंट भी करवा सकते हैं परमिंग के थ्रू, और आप टेम्परेरी भी करवा सकते हैं रॉड के थ्रू बालों को कल। और आजकल क्रिम्पिंग चल रहा है, क्रिम्प करते हैं। पहले ज़माने में तो मेडिया बांधते थे, अब क्रिम्प का आ गया। बस फास्टली आपने क्रिम्प किया, बाल आपके वेवी हो गए, अच्छे हो गए। तो बेहतरीन रिज़ल्ट के लिए अच्छे रिज़ल्ट चाहते हैं तो आप इलेक्ट्रिक रॉड का इस्तेमाल कीजिए। आयरन जिसे कहते हैं, आयरन रॉड, वो किस तरह इस्तेमाल करेंगे तो आप एक रॉड ले लीजिए, मेरे पास रेमिंगटन की है तो इसके बेस्ट रिज़ल्ट हैं। आप इसमें राउंड राउंड लपेट लीजिए। लपेटने के बाद आप इसे छोड़ दीजिए। फिर इसे आप स्ट्रेट भी ले सकते हैं और इस तरह तिरछा भी ले सकते कर सकते हैं। आपकी मर्ज़ी है, सीधा रखिए या स्ट्रेट। अगर सीधा रखेंगे तो बहुत ज़्यादा अच्छे कल आएंगे, स्ट्रेट रखेंगे तो स्ट्रेट आएंगे। और यहाँ से on off, medium, high, low करने के इसके बटन्स लगे हुए हैं। और 180 पे ये चलता है, 280 पे भी चला सकते हैं, 180 और रीज़नेबल प्राइस में अवेलेबल है। ये मैंने तकरीबन फाइव थाउजेंड का लिया था और ये दो हज़ार से दस हज़ार, पंद्रह हज़ार तक भी आपको मार्केट में मिल सकते हैं। बट रेमिंगटन का बहुत अच्छे रिज़ल्ट हैं, फास्टली वर्क करता है और बालों को अच्छा बनाता है, खूबसूरत बनाता है, वॉल्यूम देता है। और हमेशा प्रू स्ट्रेटनर, प्रू इलेक्ट्रिक रॉड का इस्तेमाल कीजिए, क्योंकि प्रू प्रोफेशनल रॉड होती है, जिसकी वजह से बहुत अच्छा बा, बा, अच्छी बालों की सेटिंग होती है। अगेन कहूँगी, मेथड एहतियाती तदबीर यही होगा कि अच्छे से पहले बालों को वॉश कर लीजिए। वॉश करने के बाद थोड़ा नम छोड़ दीजिए बालों को, बिल्कुल ड्राई नहीं करना। नम के दौरान आप सीरम का इस्तेमाल करेंगे। सीरम अच्छे से पूरे अपने हेयर्स पे अप्लाई कर लीजिए। उसके बाद आप सेक्शन बनाइए। सेक्शन बनाने के बाद आप जेल का इस्तेमाल कीजिए। और जेल का इस्तेमाल आपने कब तक करना है, जब तक आपने जेल लगाने के बाद रॉड का इस्तेमाल करना है। और जब देखें कि आपकी जेल जो है ड्राई हो चुकी है, इसका मतलब है कि आपके बाल रेडी हो चुके हैं, कर्ल हो चुके हैं, तो हटा लीजिए। और एक बात का ख्याल रखिएगा, अगेन कहूँगी, इस स्कैल्प से हट के रोल कीजिए बालों को, क्योंकि आप डायरेक्ट अगर बाल स्कैल्प पे अप्लाई करेंगे तो आपकी स्कैल्प जो है वो जल जाएगी, डैमेज हो जाएगी। इन चीज़ों का ख्याल रखिए बस, और हमेशा अच्छे रॉड का इस्तेमाल कीजिए, बेशक एक्सपेंसिव लीजिए, क्योंकि अगर चीप रेट में रॉड या स्ट्रेटनर का इस्तेमाल करेंगे तो आपके बाल ख़राब हो जाएंगे, अच्छे से कर्ल भी नहीं होता और रूट्स आपकी वीक हो जाएंगी। जब आपकी रूट्स वीक होंगी तो हेयर फॉलिंग शुरू हो जाती है। तो इस चीज़ का ख्याल रखिएगा। जेल के बाद आप आखिरी जो प्रोसेस होता है वो होता है हेयर स्प्रे। तो आप किसी भी कंपनी का ले लीजिए, मेरे पास नोवा का है तो आप नोवा का लास्ट में स्प्रे अप्लाई कीजिए हेयर्स पे। और बस इन एहतियाती तदाबीर का ख्याल रखिए। और आप हेयर जो कैप्सूल होते हैं वो अगर आपके पास सीरम आप अवेलेबल नहीं है, अफोर्ड नहीं कर सकते लिवॉन का, तो आप हेयर कैप्सूल मार्केट में अवेलेबल है, वो इतना एक्सपेंसिव नहीं होता, आप वो भी पूरे हेयर्स पे अप्लाई कर लीजिए और उसके बाद जेल का इस्तेमाल कर लीजिए, लास्ट में स्प्रे का इस्तेमाल कर लीजिए और देखिए सेक्शन बना के उसके बाद आपकी हेयर स्टाइल रेडी हो जाएगा। आप स्ट्रेट भी ले सकते हैं, बैक से भी ले सकते हैं, फ्रंट से भी ले सकते हैं, क्राउन एरिया से भी सेक्शन को ले सकते हैं। तो ये आप पे डिपेंड करता है कि आपने किस तरह मांग को निकालना है, फ्रंट से, बैक से, साइड से, आउटसाइड, इनसाइड, जिस तरह भी आप करना चाहें तो आप सेक्शन बनाइए और फिर उसके बाद ये जो इलेक्ट्रिक रॉड है इसका इस्तेमाल कीजिए, स्विच से लगा लीजिए, इसके बाद वार्म अप कर लीजिए। वार्म अप करने के बाद आप इसके ये जो सेंटर वाली जगह होती है इसमें स्टेप बाय स्टेप फैला लीजिए, नोक से लेके करते हुए फ्रंट से भी कर सकते हैं आप, बैक तक ले, बैक से भी फ्रंट तक लेके आ सकते हैं। और हमेशा अच्छी, अगेन कहूँगी, अच्छी राड का इस्तेमाल कीजिए। जितनी आपकी अच्छी राड होगी आपके हेयर स्टाइल इतना अच्छा बनेगा, आपको पार्लर जाने की नीड ही नहीं होगी। आप राड लीजिए, स्ट्रेटनर लीजिए, घर रखिए, क्रिम्पर लीजिए, घर रखिए, आराम से आपको मेथड मैंने बहुत अच्छे तरीके से बताया है, एहतियाती तदाबीर भी बताई हैं, आपको यकीनन समझ आ गई होगी। सीरम ले लीजिए, पार्लर वालियाँ भी आपको अपना सीक्रेट देती तो नहीं है, यही होता है कि सबसे पहले सीरम इस्तेमाल करती हैं, सीरम के बाद आप जेल का इस्तेमाल करेंगे, लास्ट जो है वो स्प्रे का, ताकि अच्छे से हमारी सेटिंग हो जाए हेयर्स की। ये तीनों चीज़ें इस्तेमाल करती हैं और आप भी इन तीनों चीज़ों का इस्तेमाल करके इजीली अपने घर में हेयर स्टाइल बना सकते हैं। आपको नीड ही नहीं होगी पार्लर जाने की। और आप अच्छे से बस सेक्शन का ख्याल रखिए। सेक्शन पिन मिलती है, टेलकॉम मिलता है, टेलकॉम से पहले सुलझा लीजिए ब्रश से, फिर कंघा कर लीजिए, फिर कंघा करने के बाद आप टेलकॉम की मदद से सेक्शन बना लीजिए। सेक्शन अप्लाई करने के बाद आप अपने हेयर्स को।
अच्छे से राड कीजिए, इलेक्ट्रिक राड कीजिए और देखेंगे इंशाल्लाह बहुत अच्छा आपका हेयर स्टाइल बनेगा। तो बहुत ही इजीली आपको रिव्यू दिया, डेमो भी करके दिखाया और बहुत सी एहतियाती तदबीर भी बताई हैं और बहुत सी इन्फॉर्मेशन भी बताई हैं। जिन लोगों को समझ आ गई और जिन लोगों को नहीं आई अगेन सुन लीजिए, लिख लीजिए। एहतियाती तदाबीर यही चीज़ें पार्लर में इस्तेमाल होती हैं, वो घुमा फिरा के बताती नहीं है और बिल्कुल इजीली आपका रेडी हो जाएगा हेयर स्टाइल। तो मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा, अपना ढेर सा ख्याल रखिएगा। इंशाल्लाह मैं फिर हाज़िर होंगी एक अच्छा से रिव्यू रेमेडी लेके। अल्लाह हाफिज़।